नमस्कार दोस्तों, पर्यावरण की इस क्लास में जो हम लोग क्लास कर रहे हैं पर्यावरण की, इसमें हमने लास्ट क्लास में चर्चा किया था आपसे बायोम के बारे में। जीवोम या बायोम जो होता है, बायोम क्या होता है और उसकी सीमाएं कैसे निर्धारित होती हैं। पृथ्वी पे विभिन्न बायोम जो सात से आठ प्रकार के बायोम हैं उन पे भी हमने चर्चा आपसे किया था। लेकिन पिछले तीन चार क्लासेज में हमने दो शब्दों का प्रयोग बहुत ज़्यादा किया। पहला शब्द जो था वो पारस्परिक निर्भरता, और इसी के साथ में एक शब्द और प्रयोग हुआ है अंतः संबंध या अंतर संबंधों की बात। अंतर संबंध या जैविक अंतर संबंध आप कह सकते हैं, Biotic Interaction. इन दोनों शब्दों का क्या अर्थ होता है इकोलॉजी में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और इसीलिए हमने तीन चार दिन प्रयोग किया है। उसके बाद में आज हम इस पर आपसे चर्चा करने जा रहे हैं कि ये होता क्या है, परस्पर निर्भरता का क्या अर्थ होता है और जैविक अंतर संबंध या फिर अंतर संबंधों का क्या अर्थ है। जैविक अंतर संबंध का मतलब होगा जीवों के मध्य में जो इंटरेक्शन होता है। तो जीवों के अंतर संबंध में हम क्या देखते हैं और वो किस तरह से अंतर संबंधित होते हैं वो देखेंगे। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि पारस्परिक निर्भरता क्या होती है। निर्भरता शब्द से तो आप परिचित ही होंगे, डिपेंडेंसी। जैसे जब आप घर से निकलते हैं कोचिंग संस्थान के लिए या कॉलेज के लिए तो आप चौराहे पे जाके खड़े हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि अब आप घर से निकलने के बाद में चौराहे तक तो आप पग यात्रा करके पहुंच गए हैं, लेकिन चौराहे से आप किस पे निर्भर हैं? टैक्सी वाले पे निर्भर हैं। जब वो आएगा तभी आप जाएंगे, उससे पहले नहीं जा सकते। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मेरी डिपेंडेंसी किस पे है? लाइट पे है। अगर लाइट गई तो मेरा पढ़ाना तुरंत बंद करना पड़ेगा हमें। तो ये जो निर्भरता होती है इकोलॉजी में, जो निर्भरता है हम उसको किस संदर्भ में देखते हैं, उसका क्या अर्थ होता है। पारस्परिक निर्भरता और पारस्परिक क्रियाओं का दोनों का अर्थ थोड़ा सा अलग होता है। पारस्परिक क्रियाओं के लिए निर्भरता होती है। अब वो क्रियाएं कौन सी होती हैं? जैसे भोजन है। इकोलॉजी में जितने भी जीव जंतु हैं ये सब के सब भोजन के लिए किसी दूसरे पे क्या है, निर्भर हैं। कैसे निर्भर है? जैसे बकरियां किस पे निर्भर हैं? वनस्पतियों पे निर्भर हैं। हिरण किस पे निर्भर है? वनस्पतियों पे निर्भर है। शेर किस पे निर्भर है भोजन के लिए? हिरण पे निर्भर है। अगर हिरण की संख्या कम हो गई तो फिर शेर की स्थिति खराब हो जाएगी। ऐसे हर जीव जंतु जो जितने भी जो इकोलॉजी में जितने भी जीव जंतु या पूरा का पूरा जैविक समुदाय है वो सब क्या है, उसके जितने भी सदस्य हैं वो सब भोजन के लिए क्या करते हैं, एक दूसरे पे निर्भर होते हैं। आवास के लिए निर्भरता होती है, भौतिक वातावरण से। भाई आवास तो भौतिक वातावरण में है उनका, अगर वातावरण उनका सही सलामत रहा तब तो ठीक है, वातावरण ही गड़बड़ हो गया तो फिर वो आवास के लिए क्या करेंगे, सही वातावरण की तलाश में माइग्रेट करेंगे। ठीक इसी तरीके से प्रजनन है, इसके लिए भी वो क्या करते हैं, दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं प्रजनन। तो ये निर्भरता जो होती है, और भी प्रकार की निर्भरता है। बहुत सारे जीव ऐसे होते हैं जो आप वनस्पतियों में ही देख लो, लियाना जैसी वनस्पतियां होती हैं जो क्या है, लताएं अपनी फैलाने के लिए किसी दूसरे वृक्ष का सहारा लेती हैं। आर्किड्स है, वो भी किसी दूसरे वृक्ष के सहारे चढ़ता है। तो ये सब कहीं ना कहीं अपने सर्वाइवल के लिए क्या करते हैं, एक दूसरे पे निर्भर होते हैं, और इसी निर्भरता को हम क्या कहते हैं, पारस्परिक निर्भरता। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब इसके बाद में बात आती है किसकी, जैविक अंतर संबंध की। कि जैविक अंतर संबंध क्या होता है। जैविक अंतर संबंध का अर्थ हो गया जीवों के मध्य में जो संबंध स्थापित हो रहा है वो संबंध कैसा होगा। कुछ जीव ऐसे होंगे जो आपस में लड़ रहे होंगे, कुछ जीव प्रतिस्पर्धा कर रहे होंगे, कुछ एक दूसरे का सहयोग कर रहे होंगे, जैसे मानव प्रजाति में होता है। कुछ लोग कोऑपरेटिव होते हैं तो कुछ लोग क्या होते हैं, कॉम्पिटिटर होते हैं, कुछ लोग दुश्मन होते हैं। तो ऐसे आप देखेंगे जीव जंतुओं में भी जो इकोलॉजी सिस्टम है, इसमें भी सारे जीवों का जो समुदाय है उन सब के मध्य में एक संबंध होता है। उन्हीं संबंधों का अध्ययन हम आज करेंगे और टॉपिक का नाम है जैविक अंतर संबंध, ठीक है। जैविक अंतर संबंध या फिर Biotic Interaction इंग्लिश में इसको बोलते हैं। तो इनको हम देखते हैं कितने प्रकार के जीवों में संबंध स्थापित होते हैं। तो पहले इसकी परिभाषा देख लेते हैं, जैविक अंतर संबंध होता क्या है। तो एक समुदाय में जितनी भी जातियां हैं, अब एक समुदाय कैसे बनता है, आपने पिछली क्लासेज में देखा कि समुदाय मतलब बहुत सारे प्रजातियों की जो जनसंख्या है, पादप और प्राणियों में जितनी भी प्रजातियां हैं किसी क्षेत्र में, उनकी जो जनसंख्या होती है उन्हीं का पूरा का पूरा सबको मिला दिया जाए तो एक समुदाय बनता है, कम्युनिटी बनती है। तो एक समुदाय में जितने भी सदस्य होते हैं उन सब का एक दूसरे के साथ जो संबंध होता है वही होता है जैविक अंतर संबंध। अंतर संबंध शब्द का अर्थ ये होता है कि अपने ही कम्युनिटी में जो रिलेशन बन रहा है, किसी दूसरी कम्युनिटी के साथ इंटरेक्शन की बात नहीं हो रही है यहाँ। अपने ही समुदाय में सदस्यों के मध्य में जो संबंध होता है वो होता है जैविक अंतर संबंध, ठीक है। इसको हम मुख्यतः दो तरीके से देखते हैं। भाई संबंध है तो कहीं ना कहीं इसके कुछ दो प्रकार होंगे। एक तो होगा भाई एक समुदाय में आप देखेंगे, एक समुदाय में हिरण भी हैं और उसी में शेर भी है, उसी समुदाय में हाथी भी है। लेकिन जब बात प्रजाति की आए तो प्रजाति हिरण की अलग प्रजाति है, शेर की अलग प्रजाति है, हाथियों की अलग प्रजाति है, खरगोश की अलग प्रजाति है, यानी हर जीव की अपनी एक अलग प्रजाति होती है। लेकिन सभी प्रजाति की जितनी जनसंख्या है सबको मिलाने से समुदाय बनता है, कम्युनिटी बनता है। तो जब हम जैविक अंतर संबंध पढ़ते हैं तो ये अंतर संबंध दो तरीके से हो सकता है। एक तो होता है अंतःजातीय संबंध। ध्यान रहे शब्दों को आप अच्छे से समझ लें क्योंकि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण यही है। अंतःजातीय संबंध, इनको अंग्रेजी में बोलते हैं इंट्रा स्पेसिफिक रिलेशन, ठीक है, इंट्रा स्पेसिफिक रिलेशन। और दूसरा क्या होता है? अंतरजातीय संबंध, अंतरजातीय संबंध। इसका मतलब होगा जो अंग्रेजी में इसको बोलते हैं इंटर स्पेसिफिक रिलेशंस। इन दोनों शब्दों में बस थोड़ा सा अंतर है। देखिए बोलने में भी अंतर्जातीय और अंतर्जातीय दोनों में बस थोड़ा सा ही आपको अंतर डिफरेंट दिखाई दे रहा है। यहाँ अंतः है और यहाँ अंतर है, यानी इंट्रा स्पेसिफिक और इंटर स्पेसिफिक। इन दोनों के अर्थों में कितना परिवर्तन है, थोड़ा सा। अंतःजातीय का अर्थ हो गया एक ही प्रजाति के सदस्यों में, ठीक है। अंतःजाति का अर्थ हो गया कि एक ही प्रजाति के सदस्यों के मध्य में होने वाला इंटरेक्शन क्या कहलाता है, अंतःजातीय या इंट्रा स्पेसिफिक रिलेशन कहलाता है, ठीक है। अब इनके बीच में जो संबंध होंगे वो संबंध किसको लेकर के स्थापित किए जाएंगे, ध्यान रहे, अब थोड़ा सा लिख लें। एक ही प्रजाति के सदस्यों के मध्य में, एक ही प्रजाति के सदस्यों में संबंध स्थापित होता है तो वो कहलाता है अंतःजातीय संबंध। अब इस तरह का संबंध क्यों होता है, जैसे आवास के लिए, भाई एक ही प्रजाति के बहुत सारी जनसंख्या हो जाए तो फिर आवास की समस्या होती है कि नहीं। जैसे मानव प्रजाति एक अच्छा उदाहरण है आपके सामने। आप देख रहे हैं कि शहरों में जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है तो आवास की समस्या भी बढ़ रही है। प्रजनन के लिए, भाई प्रजनन की क्रिया तो आप एक ही जाति में संभव हो सकती है, एक ही प्रजाति के जीवों में प्रजनन की क्रिया संभव हो सकती है, किसी दूसरी प्रजाति में कोई दूसरी प्रजाति का सदस्य तो प्रजनन कर नहीं सकता है, और इसके लिए भी संघर्ष होना। तो ये जो अंतःजातीय संबंध होता है, एक दूसरा कारक है इसका कि प्रजनन के लिए ये भी ये संबंध होते हैं, किसी के साथ अच्छे संबंध होते हैं, किसी जीव के साथ ये कंपटीशन की स्थिति आ जाती है। भोजन के लिए, जब जनसंख्या बढ़ेगी किसी भी जीव की तो भोजन की आवश्यकता अधिक हो जाएगी। उस समय भोजन के लिए संघर्ष होगा, कंपटीशन होगा। ये स्थिति वैसे ही है जैसे कि चार रोटी की जगह पे ये दो लोग हैं, चार रोटी है, लेकिन उसी जगह पे आठ लोग आ जाएं तो अब समस्या बन गई है कि अब ये दो रोटी में आठ लोग कैसे खाएं। यानी पृथ्वी पर जो संसाधन उपस्थित हैं, इन संसाधनों के लिए एक निश्चित जनसंख्या होनी चाहिए, उससे अधिक जनसंख्या क्या है, नुकसानदायक है। यानी जो <clears throat> संघर्ष होगा वो कहीं ना कहीं भोजन के लिए बहुत बड़ा संघर्ष उत्पन्न होगा। जैसे शेर के लिए क्या है, मांस उसका भोजन है, मांसाहारी जीव है। तो अगर शेरों की संख्या बढ़ जाए जंगल में तो फिर भोजन की समस्या उत्पन्न होगी कि नहीं होगी? तो वो जो बहुत सारे शेर आपस में मिलके जो रिलेशन स्थापित करेंगे वो क्या कहलाएगा, अंतर्जातीय ही कहलाएगा, क्योंकि वो एक ही प्रजाति के सब लोग हैं, सारे सदस्य हैं जो भोजन के लिए लड़, लड़ रहे हैं। क्षेत्राधिकार के लिए एक बहुत बड़ी जो समस्या उत्पन्न होती है ये होती है भाई अंतर्जातीय संबंध में रिलेशन जो होता है वो क्षेत्राधिकार को लेकर भी स्थापित होते हैं। क्षेत्राधिकार का अर्थ होगा प्रभुत्व। ये चीज़ आप शेर में देख लें कि जो शेर प्रजाति है, जंगल का राजा भी कहते हैं, इनमें आप देखेंगे क्षेत्राधिकार को लेकर के तो एक जंगल में एक ही शेर होता है, ऐसी सामान्य अवधारणा है। अब वो शेर क्या करता है, पूरे जंगल का चक्कर लगा करके अपना क्षेत्र निर्धारित करता है। रोज़ सुबह शाम जा करके जंगल के चारों तरफ घूम करके दहाड़ वहाड़ के आएगा, ये बता करके कि यहाँ पर कोई और नहीं आएगा। लेकिन जब दूसरा शेर कोई मान लीजिए किसी क्षेत्र से कोई दूसरा शेर आ गया, तो भाई ये उनकी प्रवृत्ति है कि एक जंगल में एक ही राजा होगा, तो अब उस राजा को लड़ाई करनी ही पड़ेगी, उसको हराना पड़ेगा। क्षेत्राधिकार की बात है कि उस पूरे क्षेत्र पे अधिकार किसका होगा। तो अब वो शेर आपस में लड़ेंगे, जो जीतेगा वो अधिकार करेगा, जो हार जाएगा वो जंगल से भाग जाएगा। आप पुराने समय में भी क्षेत्राधिकार के युद्ध बहुत सारे हुए हैं, है नहीं? तो ये इन सारे कारकों के लिए अंतःजातीय संबंध की बात की जाती है कि एक ही प्रजाति के लोग जब आपस में संबंध स्थापित करते हैं, वो संबंध किसी भी तरीके का हो सकता है, चाहे वो कंपटीशन हो या फिर सहयोगपूर्ण संबंध हो या फिर परभक्षी नरभक्षी वाली स्थिति आ जाए, युद्ध वाली स्थिति आ जाए, तो भी वो अंतर्जातीय संबंध होगा। लेकिन यहाँ शर्त इतनी सी है कि वो कोई भी रिलेशन हो रहा है, चाहे पॉजिटिव रिलेशन हो या नेगेटिव हो, वो एक ही जाति में एक ही प्रजाति के सदस्यों में होना चाहिए। दूसरा है अंतरजातीय संबंध। अंतरजातीय संबंध का अर्थ हो गया दो या दो से अधिक प्रजातियों के मध्य में होने वाली अंतरक्रिया। क्या है? दो या दो से अधिक प्रजाति के सदस्यों में होने वाली अंतरक्रिया। ये अंतरक्रिया वही है जो मैंने बताया, यही सारे कारक अंतरक्रिया में आते हैं। लेकिन यहाँ पे एक ही जाति के एक ही प्रजाति के सदस्यों में ऐसा हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जब स्थिति है तो यहाँ पे दो या दो से अधिक प्रजाति के सदस्यों में ये घटना हो रही है। जैसे एक जंगल में ये भी भोजन के लिए लड़ेंगे, ये भी प्रजनन के लिए लड़ेंगे, ये भी क्षेत्राधिकार को लेकर के क्या करेंगे, लड़ेंगे। इसमें क्या होगा कि जैसे मान लीजिए कि जंगल में शेर है, उसका भोजन हिरण है। सामान्यतः बहुत सारे जीव जंतु होते हैं भोजन के रूप में शेर के, लेकिन हम एक उदाहरण लेते हैं कि जंगल में शेर है और उसका भोजन हिरण है। उसी जंगल में चीता भी रहता है, उसका भी भोजन हिरण है। उसी जंगल में लकड़बग्घे भी रहते हैं, उनका भी भोजन हिरण है। तो अगर इनमें से किसी की भी संख्या बढ़ जाए किसी कारण से, तो फिर हिरण की संख्या में गिरावट आएगी कि नहीं आएगी? क्योंकि भाई सबका भोजन हिरण ही है, तो कितने हिरण हो जाएंगे जो सबका पेट भरेंगे? तो भोजन के लिए क्या करेंगे? शेर चीते से लड़ रहा है, चीता लकड़बग्घे से लड़ेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे उन दोनों प्रजातियाँ अलग अलग हैं। शेर की प्रजाति अलग है, लकड़बग्घे की प्रजाति अलग है। ये दोनों अलग प्रजाति के हैं, लेकिन भोजन के लिए क्या कर रहे हैं, आपस में निपटारा कर रहे हैं कि कौन भोजन करेगा। आप ये डॉक्यूमेंट्री वगैरह में आप अच्छे से देखते होंगे, और ऐसे भी आप जानते हैं कि जंगल में अक्सर शेर और चीते में लड़ाई हो जाती है, चीते और लकड़बग्घे में या फिर भेड़िए में लड़ाई हो जाती है, सिर्फ शिकार को लेकर के, भोजन को लेकर के। ठीक है, आवास के लिए अगर बात की जाए तो आवास के लिए भी ये लड़ेंगे, क्योंकि एक जंगल में बहुत सारे शेर हो जाएं या फिर बहुत सारे चीते हो जाएं, अलग-अलग प्रकार के मांसाहारी जानवर आ जाएं, तो फिर आवास की भी समस्या उत्पन्न होगी। तो इन्हीं को हम देख लेते हैं कि कुल कितने प्रकार के संबंध बनेंगे इन दोनों प्रक्रियाओं में। भैया आवास के लिए, प्रजनन के लिए, भोजन के लिए या क्षेत्राधिकार के लिए जो रिलेशन आपस में बन रहा है, अभी तो मैंने आपको सिर्फ इतना सा बताया कि लड़ेंगे आपस में, एक संबंध, इसका अर्थ ये हो गया कि ये दोनों आपस में क्या है, कॉम्पिटिटर हैं। लेकिन और भी रिलेशंस होते हैं, हम उन्हीं संबंधों पे बात करेंगे कि कब कौन सा संबंध स्थापित होगा तो किसी प्रजाति को लाभ होगा कि हानि होगा। लड़ने में जब कंपटीशन होता है तो इस स्थिति में तो दोनों प्रजाति को क्या होगा, हानि ही होगा, दोनों पक्षों को हानि होता है। आप किसी से भी लड़ाई कर लीजिए तो अगर सिर उसका फूटा है तो हाथ पैर आपका भी टूटा है, होता है कि नहीं? तो इस स्थिति में हानि दोनों प्रजाति को होता है, लेकिन और भी रिलेशन होते हैं जिनको हम यहाँ पे बात करते हैं। उदाहरण में सिर्फ शेर और हिरण ही नहीं है, बहुत सारे जीव होते हैं जो अलग-अलग संबंध स्थापित करते हैं। जैसे परजीवी जीव होते हैं, जैसे आपके सिर में जुएं हैं, वो क्या कर रहे हैं, आपके सिर में बैठ करके आपको ही तो खा रहे हैं। हम्म?
तो इस तरह के भी संबंध हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि विभिन्न प्रजातियों के मध्य में जो अंतर संबंध होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। हेडिंग बना लीजिए, विभिन्न प्रजातियों के मध्य में अंतर संबंध। तो संबंधों के प्रकार देख लेते हैं एक तरफ, और फिर उसका किसी प्रजाति पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, सकारात्मक प्रभाव हो रहा है कि नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, एक तरफ इसको देख लेते हैं और फिर कुछ उदाहरणों पे बात कर लेते हैं जहाँ से प्रश्न बनते हैं। ठीक है, तो इधर आप लिख लीजिए संबंध या अन्योन्य क्रिया जो होती है, जो भी एक्टिविटी उनके बीच में हो रही है। ठीक है, और एक तरफ लिख लीजिए प्रजाति वन या प्रजाति ए और दूसरी तरफ प्रजाति बी। ठीक है, और यहाँ पे आप डाल दीजिएगा रण। ठीक है, तो सबसे पहला जो रिलेशन होता है, अंतरक्रिया होती है दो प्रजातियों के मध्य में। यहाँ हम अंतर संबंधों की बात कर रहे हैं, ध्यान रहे यहाँ पे मैंने लिख दिया अंतर संबंध। ठीक है, अंतर्जातीय संबंधों की बात नहीं हो रही है, अंतर्जातीय जो संबंध होते हैं उन पे हम बात करेंगे कि दो प्रजातियों के मध्य में जो अंतर्जातीय संबंध है वो कौन-कौन से हैं। ठीक, तो पहला संबंध सहजीविता का होता है। एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनते हैं, यूपीएससी से लेकर के आर ओ आर ओ तक हर एग्जाम में लगभग प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। ठीक है, सहजीविता या इसी को सह-, सहोपकारिता भी बोलते हैं, सहोपकारिता। इन सब की विशेषताएं एक जैसी हैं, इसलिए मैं यहाँ पे इनको लिख दे रहा हूँ। सिम्बायोटिक इंटरेक्शन, सिम्बायोटिक इंटरेक्शन। ठीक है, ये जो सहोपकारिता या सहजीविता का संबंध होता है दो जीवों, दो प्रजातियों के मध्य में, इसमें किसी भी प्रजाति को कोई नुकसान नहीं होता है। दोनों प्रजाति क्या हैं, प्लस में होती हैं, अर्थात फायदे में होती हैं। ठीक है, मान लीजिए एक एग्जाम्पल के तौर पे आपकी बड़ी आंत में, जो आपके शरीर की आंत है, बड़ी आंत में ई कोलाई बैक्टीरिया पाया जाता है। ठीक है, ई कोलाई बैक्टीरिया का काम क्या है वहाँ पे, विटामिन बी ट्वेल्व का उत्पादन करना। क्या? विटामिन बी ट्वेल्व का उत्पादन करना। तो एक तो आपके शरीर को क्या मिल रहा है, एक प्रजाति आप हैं और दूसरी प्रजाति क्या है, बैक्टीरिया की, ई कोलाई बैक्टीरिया। उसके द्वारा उत्पादित किया गया विटामिन बी ट्वेल्व आपके लिए फ़ायदेमंद है। और ई कोलाई बैक्टीरिया को आप क्या दे रहे हैं, आप उसे रहने का स्थान दे रहे हैं अपनी बड़ी आंत में, और आप उसको भोजन भी दे रहे हैं क्योंकि वो आपकी आंत में है। तो निश्चित रूप से जो भोजन आप खाते हैं उसका कुछ हिस्सा वो भी लेते हैं अपनी ज़रूरत के मुताबिक।
तो आप उन्हें आवास दे रहे हैं और भोजन दे रहे हैं, बदले में वो आपको क्या दे रहे हैं, विटामिन बी ट्वेल्व दे रहे हैं। तो ये संबंध, अब इसमें क्या है, दोनों आप भी फायदे में हैं और वो बैक्टीरिया भी फायदे में है, ठीक है। इसी तरीके का एक एग्जाम्पल आप देखेंगे वनस्पति प्रजाति में है, जो दलहनी फसलें होती हैं उनकी जड़ों में एक गांठ होती है और उस गांठ में राइजोबियम बैक्टीरिया पाया जाता है। दलहनी फसलें उसको क्या दे रही हैं, जो भी आप मान लीजिए अरहर का ही आपने लगाया है पौधा, वो उस जीव को, बैक्टीरिया को क्या दे रहे हैं, आवास दे रहे हैं अपनी जड़ में रहने के लिए, और भोजन जो प्रकाश संश्लेषण से भोजन बनाती हैं वो भोजन बैक्टीरिया को मिल रहा है। लेकिन बैक्टीरिया के द्वारा क्या दे रहा है उस पौधे को, बैक्टीरिया उस पौधे को नाइट्रोजन दे रहा है। क्या दे रहा है, नाइट्रोजन की हाईली मात्रा दे रहा है। यानी यहाँ पे वो दलहनी फसल भी फायदे में है और राइजोबियम बैक्टीरिया भी फायदे में है। तो एक तो दो प्रजाति में रिलेशन ये होता है, कौन सा रिलेशन कहलाता है वो, सहजीविता या सहोपकारिता का रिलेशन, और इसमें दोनों प्रजाति फायदे में होती है। एग्जाम्पल आपने देखा जैसे ई कोलाई बैक्टीरिया, ठीक है, राइजोबियम, ये दोनों एग्जाम्पल आप ध्यान में रखिएगा कि इनसे क्या फ़ायदा हो रहा है आपको या फिर उस बैक्टीरिया को। एक दूसरा संबंध होता है सहभोजिता का संबंध। क्या होता है, सहभोजिता। इंग्लिश और हिंदी दोनों को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सहभोजिता की जो अंग्रेजी होती है वो होती है कॉमनसेलिज्म, ठीक, क्या होती है, कॉमनसेलिज्म। इसमें क्या होता है, इसमें एक प्रजाति तो फायदे में होती है लेकिन दूसरे प्रजाति को कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको हम जीरो से इंडिकेट करेंगे। जो फायदे में प्रजाति रहेंगी उनको प्लस से, जो नुकसान में जाएंगी उनको माइनस से, और जो न्यूट्रल रहेंगे जिन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा उनको जीरो से प्रदर्शित करेंगे। तो जो सहभोजिता का संबंध होता है कॉमनसेलिज्म, उसमें एक प्रजाति तो फायदे में होती है और दूसरी प्रजाति को कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे आर्किड, आर्किड क्या करता है, वनस्पति की एक प्रजाति कह सकते हैं, ये किसी दूसरे वृक्ष पे क्या करता है, चढ़ता है और उस वृक्ष से कुछ लेता नहीं है, कोई पोषण पदार्थ नहीं लेगा, बस उसका सहारा लेता है। सहारा का मतलब इसकी कमर इतनी कमज़ोर होती है कि अपने दम पे खड़ा नहीं हो पाता ये पेड़, इसलिए दूसरे वृक्ष का सहारा लेके ऊपर चढ़ता है, अपना डेवलपमेंट करता है। तो सिर्फ ये सहयोग ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है बस। तो इससे दूसरे जो दूसरा वृक्ष है जिस पे ये चढ़ रहा है उस वृक्ष को कोई नुकसान नहीं होता है और ना ही उसको कोई फायदा होता है, लेकिन आर्किड को फायदा हो जाता है। इसका अर्थ होगा कि एक प्रजाति को फायदा हो गया, किसको, आर्किड को, लेकिन जो पेड़ है आर्किड और पेड़, इस पेड़ को कोई फायदा नहीं हुआ, जीरो फायदा और जीरो नुकसान, ना इसको कोई नुकसान हो रहा है ना ही कोई फायदा हो रहा है। ऐसे अमेजन वनों में एक लियाना वनस्पति होती है, लियाना, ये भी इसी तरह की होती है, ये भी किसी दूसरे पौधे का सहारा लेकर के ऊपर चढ़ती है। ये एक लताओं वाली वनस्पतियां हैं, तो इसका भी फ़ायदा तो इसका होता है क्योंकि इसे सपोर्ट मिल रहा है, लेकिन जिस वृक्ष पे ये चढ़ रहे हैं उस वृक्ष का नुकसान नहीं हो रहा है और ना ही उसका कोई फ़ायदा हो रहा है। तो इस तरह का जो रिलेशन होता है उसे क्या कहलाते हैं, कॉमनसेलिज्म या फिर सहभोजिता का संबंध। ठीक है, जंतुओं में अगर बात की जाए तो रोमेरा और शार्क की एक स्टोरी है। रोमेरा और शार्क, ये शार्क मछली की बात कर रहे हैं। रोमेरा एक, आप सब लोग जोंक जानते होंगे, जोंक हम लोगों को खूब चिपकी है बचपन में, तालाब में जाते थे नहाने और पकड़ लेती थी। उनका जो पकड़ने का जो स्टाइल है, उनके मुंह से ही कस के स्किन पे पकड़ लेती हैं और वहाँ से ब्लड निकाल लेती हैं, इतनी मजबूत पकड़ होती है। तो उसी तरीके की ये रोमेरा होती है। ये क्या करती हैं, शार्क इनके पास चलने की दिक्कत होती है और जो चल नहीं सकता उसके लिए भोजन की समस्या होगी। तो ये क्या करती हैं, बड़ी चालाकी के साथ जो शार्क मछली होती है शार्क की पीठ पे जा कर के चिपक जाती हैं। इनका आकार कुछ ऐसे होता है, मान लीजिए ऐसे, ठीक है, ये इसी तरीके से। अब ये जा करके इसी मुंह के सहारे शार्क के ऊपर चिपक जाती हैं और फिर अब शार्क तो पूरे समुद्र में घूमने वाली मछली है, उसको घूमना फिरना पसंद है। अब शार्क जाती है, शिकार करती है, इसको घूमने का मौका मिल गया रोमेरा को, और शार्क ने शिकार किया, खाया, कुछ मैटर बच भी जाएगा, कुछ टुकड़े, और जो टुकड़े बच जाएंगे वो रोमेरा खा लेगी। रोमेरा को फ़ायदा हो रहा है लेकिन शार्क को कोई नुकसान नहीं हो रहा है इससे, और ना ही शार्क को इससे कोई फ़ायदा हो रहा है। तो ये भी एक संबंध है। कैसा संबंध? एक जीव तो फायदे में है लेकिन दूसरा जीव प्रभावित नहीं है उससे, ना तो उसको फ़ायदा हो रहा है और ना ही नुकसान हो रहा है। एक तीसरा जो संबंध होता है दो प्रजातियों के जीवों के मध्य में, वो होता है प्रतिस्पर्धा। ये सबसे खतरनाक संबंध है। क्या है? प्रतिस्पर्धा, यानी कंपटीशन। इसमें क्या होता है, दोनों प्रजातियों को नुकसान होता है। नुकसान का अर्थ हो गया, हम इन्हें माइनस में दर्शाएंगे, ठीक है। दो के दोनों प्रजातियां क्या होती हैं, नुकसान में रहती हैं। जैसे आप, आप जानते होंगे, अगर ग्रामीण क्षेत्र से आप बिलोंग करते हैं तो आपको ये पता होगा, प्रैक्टिकल नॉलेज, वैसे तो किताबें में हर कोई पढ़ा है। गेहूं के फसल के साथ में कुछ ऐसे घास उगते हैं जो गेहूं की फसल को चौपट कर देते हैं। वो घास गेहूं की तरह ही होते हैं, सेम एकदम, लेकिन वो आपके लिए यूज़फुल नहीं होते हैं और उनके अंदर जो विकास करने और वृद्धि करने की जो क्षमता होती है वो गेहूं की फसल से कई गुना ज़्यादा होती है। यानी जो भी पोषक तत्व होते हैं वो उनको क्या करती हैं, तेज़ी से खींचने का प्रयास करती हैं। इससे क्या होता है कि गेहूं की फसल को पोषक पदार्थ, जल और भी जो भी उनको आवश्यकता है वो कम मात्रा में मिल पाता है। तो गेहूं की फसल भी प्रभावित होती है और वो खरपतवार भी कहीं ना कहीं प्रभावित होते हैं, क्योंकि यहाँ कंपटीशन है भाई। पोषक तत्व खेत में तो एक निश्चित मात्रा में डाले गए हैं, अब उसी में दोनों लोगों को अपनी परवरिश करनी है।
तो फिर ये होड़ मच जाता है कि नहीं मुझे चाहिए, गेहूं कहता नहीं मुझे चाहिए, वो खरपतवार कहता नहीं मैं लूँगा। इसी चक्कर में कंपटीशन में ही ना दोनों को फ़ायदा हो पाता है पूर्णतः, लेकिन नुकसान भी दोनों को ठीक ठाक हो जाता है, फसल भी बर्बाद हो जाती है और वो जो खरपतवार है वो तो बेकार है ही। तो कंपटीशन में दोनों को नुकसान होता है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। इस तरह की जो प्रति प्रतिस्पर्धा की स्थिति जो होती है, कंपटीशन अक्सर आवास को लेकर, भोजन को लेकर, प्रजनन को लेकर, इन्हीं सारे कारकों को लेकर के कंपटीशन होता है। जहाँ पे संसाधन कम हो और उपभोग करने वाले अधिक हों, वहाँ पे प्रतियोगिता होती है या प्रतिस्पर्धा होती है। ये ठीक वैसी स्थिति है जैसे 500 सीट आई है और 5 लाख कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। इसका नाम भी प्रतिस्पर्धा ही, प्रतियोगिता या कंपटीशन ही। आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ वही सीटें लेकर जाएगा जो ज़्यादा सक्षम होगा, ज़्यादा मेहनत करता होगा, ठीक है। क्योंकि जो प्रतियोगिता होती है वो 100 के 100 प्रतिशत आपकी क्षमताओं पर निर्भर होती है कि आप कितने सक्षम हैं। तो कंपटीशन में आप इकोलॉजी में ये मानकर चलिए कि दोनों पार्टियों को नुकसान होता है। इसके बाद में जो संबंध है वो होता है परजीविता का संबंध। परजीविता, ठीक है, इसको बोलते हैं पैरासिटिज्म। इसमें क्या होता है, परजीविता में एक प्रजाति को तो लाभ होता है और दूसरे को हानि होती है। परजीविता का अर्थ ये हो गया कि एक प्रजाति किसी दूसरे प्रजाति पे पूर्णतः निर्भर हो, ठीक है। जैसे सिर में जुएं होते हैं ना, वो क्या है, वो दूसरी प्रजाति पे पूर्ण रूप से निर्भर है। अगर वहाँ से उनको निकाल दिया जाए तो फिर उनकी डेथ हो जाएगी, उसके आगे वो जीवित नहीं रह पाएंगे। परजीवी का अर्थ यही हुआ कि किसी दूसरे पे हंड्रेड परसेंट निर्भर होना, आवास के लिए भी, भोजन के लिए भी, हर तरह की एक्टिविटी के लिए किसी और पे ही निर्भर होना, ठीक है। तो जो परजीवी आप जानते होंगे, जैसे मलेरिया का परजीवी होता है, हुँ? अमरबेल एक नाम आपने सुना होगा, वो भी परजीवी प्रजाति ही है। इसके बाद में एक संबंध और है, परभक्षण या परभक्ष्यता आप कह सकते हैं, प्रेडेशन, इसकी अंग्रेजी है प्रेडेशन। इसमें भी परजीविता की तरह एक प्रजाति को लाभ होती है और दूसरी प्रजाति को हानि होती है। तो फिर इन दोनों में अंतर क्या होता है? परभक्ष्यता का अर्थ ये समझ लीजिए, जैसे शेर और बकरी के बीच में, भाई शेर ने बकरी का शिकार किया तो शेर तो लाभ में है क्योंकि उसे शिकार मिल गया, लेकिन बकरी का क्या, वो तो निपट गई ना पूरा का पूरा।
तो वो तो हानि में है। अब यहीं पे आपको अंतर भी नज़र आ जाएगा परभक्षिता में, परजीविता और परभक्षण में, यानी प्रेडेशन और पैरासिटिज्म में जो अंतर है वो यही है कि जब परजीविता की स्थिति होती है तो जो लाभ में है वो अपना लाभ ले रहा है आपसे, लेकिन आपको पूर्णतः समाप्त नहीं कर रहा है, आपका शिकार नहीं कर रहा है वो, बल्कि अपनी ज़रूरत की चीज़ें आपसे ले रहा है, पर आपको आपका शिकार नहीं कर रहा है, आपको कंप्लीटली समाप्त नहीं कर रहा है। और परभक्षण में जो शिकारी होता है वो शिकार को पूरी तरह से निपटा देता है। बस यही अंतर है परजीविता और परभक्षिता में, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। एक होता है एमेंसलिज्म, असहभोजिता। क्या होता है? असहभोजिता, ठीक है, एमेंसलिज्म। इसमें क्या होता है? इसमें एक प्रजाति नेगेटिव जाती है, नकारात्मक स्थिति में, और दूसरी प्रजाति न्यूट्रल यानी जीरो होती है। एक प्रजाति को क्या होता है? नुकसान होता है और दूसरी प्रजाति को कोई फर्क नहीं पड़ता है, ना उसको नुकसान होता है और ना ही फायदा होता है। तो इस तरह के उदाहरण आपको कहाँ मिलते हैं? एक पेनिसिलियम नाम का कवक होता है, पेनिसिलियम एक कवक है, उस कवक के द्वारा एक हार्मोन्स निकाला जाता है जिसका नाम है पेनिसिलिन, ठीक है। ये जो पेनिसिलिन होती है ये बैक्टीरिया को नष्ट कर देती है या उनकी संख्या सीमित कर देती है, लेकिन उस कवक को क्या फ़र्क पड़ता है? ये तो उसका बाई प्रोडक्ट है ना भाई। पेनिसिलिन जो है ये उसका पेनिसिलियम बैक्टीरिया उस कवक का बाई प्रोडक्ट है, उसके द्वारा क्या हो रहा है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है पेनिसिलियम कवक को, क्योंकि वो उसका बाई प्रोडक्ट है, वो तो रेगुलर का काम है, ना उसको नुकसान हो रहा है उससे, ना ही कोई फायदा हो रहा है। लेकिन नुकसान किसका हो जा रहा है? उस बैक्टीरिया का नुकसान हो जा रहा है जिसके, जिसके लिए वो एंटीबॉडी है, एंटीडोज है, तो वो बैक्टीरिया तो सम-, निपट गया बेचारा। एक को नुकसान हुआ लेकिन दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ा है, न्यूट्रल है वो, ना तो उसको नुकसान हुआ और ना ही फायदा हुआ। एक संबंध और होता है, उसका नाम है उदासीन। उदासीन अंतर संबंध का अर्थ हो गया कि किन्हीं दो प्रजातियों के मध्य में ऐसा संबंध, ऐसा रिलेशंस जिससे ना तो किसी को नुकसान हो रहा है उन दोनों में और ना ही किसी को क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है, अर्थात दोनों के दोनों प्रजातियां क्या हैं, न्यूट्रल हैं। क्या है, न्यूट्रल है, ठीक है। दोनों प्रजातियां एक दूसरे के प्रति ना तो नुकसान पहुंचा रही हैं ना ही फायदा पहुंचा रही हैं, एकदम न्यूट्रल है। ऐसी बहुत कम प्रजातियां पृथ्वी पर मिलती हैं, ठीक है, जो एक दूसरे के प्रति न्यूट्रल व्यवहार करती हैं। तो ये जैविक अंतर संबंधों की बात थी। इकोलॉजी में, एनवायरनमेंट में, आपके आसपास जो भी वातावरण है इसमें इन्हीं तरह के पाँच छः सात तरीके से आपको जीवों के मध्य में जो जैविक अंतरक्रिया है वो मिलती है। ऐसे ही कुछ रिलेशंस मिलते हैं, ठीक है। आप इनको पढ़िए और ध्यान में रखिएगा। तो ये चैप्टर आज समाप्त होता है, कंप्लीट होता है। अगली क्लास में हम किसी दूसरे सेक्शन पे बात करेंगे।